आदल्य अदिक जी नए सांसद भवन का ये प्रथम और एतिहासिक सत्र है मैं सभी मान्य सांसदों को और सभी देश वासियों को बहुत बहुत सुप्रामणाय देता हूँ आदल्य अदिक जी आज प्रथम दिवस के प्रथम सत्र में नए सदन में आपने मुझे बात रखने के लिए अउसर दिया है इसलिए मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ इस नए संसद भवन में मैं आप सभी मानिय संसदों का भी रजय से स्वागत करता हूँ यह अउसर कई माइनों में अभुद्पूर्वा है आज हादिके अमृत काल का यह उशा काल है और भारत अनेक सिद्धियों के साथ नए संकल्प लेकर के नए भवन में अपना भविश्वत तै करने के लिए आगे बढ़ रहा है विज्ञान जगत में चंद्रयान तीन की गगन चुम्बी सफलता हर देश वाची को गर्व से खर देती भारत के अध्यक्षता में जी ट्वेंटी का असाधारन आयोज़़ विश्व में इच्छित प्रभाव इस अर्थ में ये अध्वित्य उप्लब्दियां हासिल करने वाला एक अउसर भारत के लिए बना इसी अलोग में आज आधुनिक भारत और हमारे प्राचीन लोकतंत्र का पतीक नए संसत धोन का शुभारम हुआ है सुखत संयोग है कि ये गनेश चतुर्धी का शुभ दिन है गनेश जी शुभता और सिद्धी के देवता है गनेश जी विवेक और ज्ञान के भी देवता है इस पावन दिवस पर हमारा ये शुभारम संकल्प से सिद्धी की और एक नए विश्वास के थाथ यात्रा को आरंब करने का है आज हादी के हम रितकान में हम जब नए संकल्पों को लेकर करके चल रहे है तब अब जब गनेश चतुर्धी का परवा आज है तब लोकमान्य तिलक की याद आना बहुत स्वाभावी के आज हादी के अंदोलद में लोकमान्य तिलक जी ने गनेश उत्षव को एक सारवजिनी गनेश उत्षव के रूप में प्रसाबित करके पूरे राष्ट में सुराज की अहलेग जगाने का माध्यम बनाया था लोकमान्य तिलक जी ने गनेश पर्व से सुराज की संकल्पना को शक्ति दी उसी प्रकार से आज ये गनेश चतुर्थी का पर्व लोकमान्य तिलक जी ने स्वतंत्र भारत सुराज की बात कही थी आज हम सम्रुद्ध भारत गनेश चतुर्थी के पावन दिवसपर उसकी प्रेणा के साथ आगे बढ़ रहे हैं सभी देश वासियों को इस अवसर पर फिर एक बार मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ आदेने अद्धग जी आज सम्वत्षरी का भी पर्व है ये अपने आप में एक अधुभूत परंपरा है इस दिन को एक प्रकार थे छमा वानि का भी पर्व कहते हैं आज मिच्छामी दुकडम कहने का दीन है ये पर्वा मन से कर्म से वचन से अगर जाने अंजाने किसी को भी दुक पहुँचाया है तो उसकी शमायातना का अउसर है मेरी तरब से भी पूरी विनम्रता के साथ पूरे रदय से आप सभी को सभी सांसात सदस्यों को और सभी देश वास्यों को मिच्छामी दुकडम आज जब हम एक नई शुरुवात कर रहे हैं तब हमें अतीत की हर कड़वाहट को भूला कर आगे बढ़ना है इस्पिरिट के साथ जब हम यहां से हमारे आत्रण से हमारे वानी से हमारे संकल पॉसरे जो भी करेंगे देश के लिए राष्ट के एक एक नागरी के लिए वो प्रेणा का कारण बनना चाहिए और हम सब को इस दाईत्व को निभाने के लिए बर्शक प्रयास भी करना चाहिए आदिने अद्दक जी यह भवन नया है यहां सब कुछ नया है सारी व्यवस्ताएं नहीं यहां तक आपके सब साथियों को भी आपने एक नए रंग रूप के साथ प्रस्तूत किया है सब कुछ नया है लेकिन यहां पर कल और आज को जोड़ती हुई एक बहुत बड़ी विरासत का प्रतीक भी मोजीद है वो नया नहीं है वो पुराना है और वो आज़ादी की पहली किरन का स्वयम साक्षी रहा है जो आज अभी हमारे बीच उपस्तित है वो हमारे समृत्य इतियास को जोड़ता है और जब आज हम नए सदन में प्रवेश कर रहे हैं संसदिय लोकतंत्र का जब यह नए अग्रवेश हो रहा है तो यहाँ पर आज़ादी की पहली किरन का साक्षी जो आने वाली पीडियों के भी प्रेणा देने वाला है वैसा पवित्र सेंगोल और यह वो सेंगोल है जिसको भारत के प्रधाम प्रधान मंत्री पंडित नहरू का स्पर्ष होगा था यह पंडित नहरू के हाथों में पूजा विज़ी करकर के आज हादी के परवका प्रारंब हुआ था और इसलिए एक बहुत महत्वपव अतीत को उसके साथ एस सेंगोल हमें जोडता है तमिल नाडू की महान परंपरा का वो प्रतीक तो है ही देश को जोड़ने का भी देश की एकता का भी वो प्रतीक है और हम सभी मान्य सांसदों को हमेशा जो पवित्र सेंगोल पंडित नहरू के हाथ में शोभा देता था वो आज हम सब की प्रेणा का कारण बन रहा है इससे बड़ा गरव क्या हो करता है आदर्णिय अद्रक जी नए समसद भवन की भव्यता आधुनिक भारत के महिमा को भी मंडित करती है हमारे स्रमीक हमारे इंजिनियर्स हमारे कामगारों उनका पसीना इसमें लगा है और कुरोना काल में भी उनोंने जिस लगन से इस काम को किया है क्योंकि मुझे कार्य जब चल रहा था तब उन समीकों के बीच आने का बार बार मोका मिलता था और खास करके मैं उनके स्वास्त को लेकर के उनसे मिलने आता था लेकिन ऐसे समय भी उन्होंने इस बहुत बड़े सपने को पूरा किया आज मैं चाहूंगा घ्रम सब हमारे समीकों का हमारे हून कामगारों का हमारे इंजिनियर्स का रुदैर से धन्यवाद करें जो दैसे जो उनके द्वाराय निर्मित भावी पीडियों को पेना देने वाला है और तीस हजार से जादा समी बंधों ने परिश्रम किया है पसीना बाहाया है इस भव्य वबस्ता को खड़ी करने के लिए और कई पीडियों के लिए ये बहुत बड़ा योग राता है मैंने अध्यक जी मैं उन स्रम्योगियों का नमन तो करता ही लेकिन एक नई परंपरा का प्रारंब हो रहा है इसका मुझे अत्त आनद है इस सदन में एक डिजिटल बूक रखी गई है जिस डिजिटल बूक में उन सभी स्रम्योगों के पूरा परिचे इसमें रखा गया है ताके आने वाली पूरियों का पता जनेगा कि हिंदुस्तान के किस कौने थे कौन समीर थे आकर के इस भवी इमारत को याने उनके पसीने को भी अमरत्व देदे का प्रयास इस सदन में हो रहा है ये एक नई शुरुवात है शुभ शुरुवात है और हम सब के लिए गर्व की शुरुवात है मैं इस अवसर पर 140 करोड देश वाचों की तरफ से मैं इस अवसर पर लोग तंत्र की महान परंप्रा की तरफ से हमारे इस समीकों का अभिन्न तरफा है आदे नियत्यक जी हमारी यहां कहां जाता है यद्भावो तद्भावती और इसलिए हमारा भाव जैसा होता है वैसे ही कुछ गटित होता है यद्भावो तद्भावती और इसलिए हम जैसी भावना करते हैं और हम जैसी भावना करते हैं प्रवेश किया है पुझे विश्वानत है भावना बीतर जो होगी हम भी वैसे ही खुद भी बनते जाएंगे और वो बहुत बड़ी श्वाबा भी है भवन बदला है जंगा भाव भी बदलना चाहिए भावना भी बदलने चाहिए सवस्त राष्ट सेवा का सरजुस्त स्थान है यह संसत दलहिद के लिए नहीं है हमारे समिधान निर्मादाओं ने इतनी पवीतर संस्ता का निर्माद दलहिद के लिए नहीं नेहीं है सिर्फ और सिर्फ देश हिद के लिए कि नए भवन में हम सभी अपने बानी से विचार से आचार से कि समिधान के जो स्पिरिट उन मांद्र लोग को ले करें नए संकल्पों के अनुसार नभी भाव को ले करें नई भावना को ले आज भी कह रहे थे कभी स्पस्ट कह रहे थे कभी खोड़ा लपेट कर भी कह रहे थे हम सांसदों के वहवार के समझ मैं मेरी तरव से आपको आश्वसन देता हूं कि हमारा पूरा प्रयास रहेगा और मैं चाहूंगा कि सदन के नेता के नाते हम सभी सांसर आपकी आशा आपक्षा में खरे उतरे हम अनुशासन का पालन करें देश हमें देखता है आप जैसा दिशा निर्देश करें लेकिन मानिया देख जी अभी चुनाव तो दूर है और जितना समय हमारे पास बचा है इस पार्लेमेंट के मैं पक्का मानता हूं कि यहां जो ब्यहवार होगा यह निर्धारित करेगा कि कौन यहां बैठने के लिए वहवार करता हूँ और कौन वहां बैठने के लिए वहवार करता हूँ जो वहां ही बैठे रहना चाहता है उसका वहवार क्या होगा और जहां जो यहां आकर के प्रविश में बैठना चाहता है उसका वहवार क्या होगा इसका फर्क बिलकुल आने वाले महिनों में देश देखेगा और उनके बरताओं से पता चलेगा ये मुझे पुरा विश्वा से आदेनियत देख जी हमारी यहाँ बीदों में कहा गया है सम्मिच्चह सब्रता भुत्वा बाचम बदत भदर्या अर्थाथ हम सब एकमत होकर एक समान संकल पर लेकर कल्यान करी सार्थक समवात करे यहां हमारे विचार अलग हो सकते हैं भी मर्श अलग हो सकते हैं लेकिन हमारे संकल्प एक जूठी होते हैं एक जूठी रहते हैं और इसलिए हमें उसकी एक जूठता के लिए भी भरपूर प्यास करका रहना चाहिए आदेने अदेग जी हमारी संसत ने राष्ट के तमाम बड़े अवसरों पर ही इसी भावना से काम किया है न कोई इधर का है ने उधर का है सब कोई राष्ट के लिए करते रहे मुझे आशा है इस नई सरुवात के साथ इस समवादिय के वातावण में और इस संसत के पूरे डिबेट में हम उस भावना को जितनी ज़्यादा मजबूत करेंगे हमारी आने वाले पीडियों को अवश्य हम प्रेणा देंगे संसत ये पनंपराओं की जो लक्षमन रेखा है उन लक्षमन रेखा का पालन हम सब को करना चाहिए और वो स्पिकर महोदई के अपिक्षा को हमें जुरूर पुरा करने की कोशिश कर दीशिए आधनिया अध्यक जी लोग तंत्र में राजनीती नीती और शक्ति का इस्तेमाल इस समाज में प्रभावी बड़लाव का एक बहुत बड़ा माध्यम होता है और इसलिए स्पेस हो या स्पोर्स हो स्टार्ट अप्स हो या सेल्फ एल्फ ग्रूप हो हर छेत्र में दुनिया भारती या महलाओं की ताकत देख रही है जीट पेंटी की अध्यक्स्ता विमेंड लेट डेवलप्मेंट की चर्चा आज दुनिया इसका स्वागत कर रही है स्विकार कर रही है दुनिया समझ रही है कि सिर्ब महलाओं की विकास की बात इनप नहीं है हमें मानवजाद की विकास यात्रा में उस नए पड़ाओं को अगर प्राप्त करना है राष्ट के विकास यात्रा में हमने नहीं मंजिनों को पाना है तो यह आवश्चक है कि विमेंड लेट डेवलप्मेंट को हम बल दे हैं और जी ट्विंटी में भारत की इस बात को विश्वने स्विकार किया है महिला स्वसक्ति गण की हमारी हर योजना ने महिला नेत्रुत्व करने की दिशा में बहुत सार्थक कदम उठाए है आर्थिक समावेश को ध्यान में रखते हुए जंदन योजना शुरू की पचास करोड लाभारतियों में उसे भी अधित्तम महिला बैंक एकाउन के धारक बनी है यह अपने आप में बहुत बड़ा परिवर्तन भी है नया विश्वात देता है जब मुद्रा योजना रखें यह देश गर्व कर सकता है कि उसमें बिना बैंक गारंटी दस लाक रुपिय की लोन देनी की योजना और उसका लाभ पूरे देश में सबसे जादा महिलाओं ने उठाया महिला एंटर्पिनर का एक पूरा बातावन देश में नजर आया पी-म आवास योजना बक्के घर ये भी उसकी रजिस्ट्री जादा तर महिलाओं के नाम हुई महिलाओं का मालिकना हक बना आदेनिय अद्रग जी हर देश की विकांस यात्राव है ऐसे माइस्टों आते हैं जब वो गर्व से कहता है कि आज के दिन हम सब ने ड्रया इतिहास रचा है ऐसे कुल पल जीमन में प्राप्त होते हैं और आदेनिय द्रग जी नए सदन के प्रथम सत्र के प्रथम भाषण में मैं बड़े विश्वास और गर्व से कह रहा हूँ कि आज की ये पल आज का ये दिवस समध सरी हो गणिश चतिवत हो उससे भी आशिदवाद प्राप्त करते हुए इतिहास में नाम दर्जन करने वाला सबाय हम सब के लिए पल गर्व की पल है अनेक वर्षों से महिला आरक्षन के समझ में बहुत चर्चाय हुई हैं बहुत बाद विवाद हुए हैं महिला आरक्षन को लेकर संसद में पहले भी कुछ प्रयास हुए हैं 1996 में इससे जुड़ा बिल पहली बार पेश हुआ था अतल जी के कारकाल में कई बार महिला आरक्षन का बिल पेश किया गया कई बार लेकिन उसे पार कराने के लिए आंकड़े नहीं जुटा पाए और उसके कारण वो सपना अधुरा रह रह रहा महिलाओं को अधिकार देने का महिलाओं के शक्ति का उप्योग करने का वो काम शायद इस्वर ने ऐसे कई पवित्र काम के लिए मुझे चुना है एक बार फीर हमारी सरकार ने इस दिशा में कदम बढ़ाया है कली केमिनेट में महिला आरक्षन वाला जो विधेख है उसको बंजूरी दी गई है आज 19 सितंबर की ये तारीक इसी लिए इतिहास में अमरत्व को प्राप्त करने जा रहे हैं आज महिलाएं हर सेक्टर में तेजी से आगे बढ़ रही हैं नेत्रुत्व कर रही हैं तो बहुत आवशक है कि नीती निर्धारण में पालिसी मेकिंग में हमारी माताएं बहने हमारी नारी शक्ती अधिक तम योगदान दें ज्यादा से ज्यादा योगदान योगदान ही रही वे महत्वपुन भूमी का निभाय आज इस आइतिहासिक मोके पर नए संसद भवन में सदन की सदन की पहली कारवाई के रुप उस कारवाई के अवसर पर देश के इस नए बदलाव का आवान किया है और देश की नारी शक्ति के लिए सभी साउसद मिल करके नए प्रविद्वार खोल दें इसका आरम हम इस महत्वपुन नेड़े से करने जा रहे हैं विमेन लेट डेवलोप्मेंट के अपने संकल्प को आगे बढ़ाते हुए हमारी सरकार आज एक प्रमूख संविधान संसोधन विद्वेग प्रस्तुत कर रही है इस विद्वेग का लक्ष लोकसभा और विधान सभाओं में महिलाओं की भागिदारी का विस्तार कर देखा है नारी शक्ती बंदन अधिरियम नारी शक्ती बंदन अधिनियम इसके माद्दम से हमारा लोकतंत्र और मजबुत होगा मैं देश की माताओं बहनों बेटियों को नारी शक्ती बंदन अधिनियम के लिए बहुत बहुत बढ़ाई दूँगा मैं सभी माताओं बहनों बेटियों को आस्वस्त करता हूं कि हम इस बीर को कानून बनाने के लिए संकल्प बद्द है मैं इस सदन में सभी साथियों से आग्र पुर्वक निवेदन करता हूं आग्र भी करता हूं और जब एक पावन शुरुवात हो रही है पावक विचार हमारे सामने आया है तो सर्वसम्मती से जब ये बीर कानून बनेगा तो उसकी ताकत अनेग गुना बढ़ जाएगी और इसलिए मैं सभी मान्य सामसदों से दोनों सदन के सभी मान्य सामसदों से इसे सर्वसम्मती से पारिद करने के लिए प्रार्थना करते भी आपका आभाय वेक्त करता है इस नए सदन के प्रथम सत्र में मुझे आपने मेरी भावनाओं को वेक्त करने का अवसर्विया बहुत बहुत धन्यवाद